कि प Jadi पर रहूंगे मैंने आपको समुझाने के लिए कूछ कोफें लिए है जिसे और में यह को सब्रता है किस चाहिए लिखेंगेश में लिखने का तरीका उसको को टौबर वो बना दे किस तरह लिखा जाएगा सो जैसे का आपको देखने भी अच्छा राइटिंग है किस तरह के आपको अच्छे से डिजाइन से बनाया जाता है तो आपको खुद अच्छा ही लगने लगा तो मैं आपको समझाने के कुछ आप नीचे मैं इसका एंसल लि लिखते हैं तो एक्जाम नों काफी खुद रॉज जाएगा और इससे आपको अच्छे मार्स फूरे फूल मार्स देने लगेंगे जैसे आपको देख पार कोस्चन वहां पर था एक नंबर की योगी किसे करते हैं अब इसका एंसर हम इस तरह यहां पर लिखे जैसे आपको कि कोस्चन वन के यहां पर देख देख दिए बॉल्ड में की कोस्चन नंबर एक का एंसर इस तरह आपको कोपी के बीचों पीच हेड़ डान में लिख देना है ठीक है अब लिखने के बाद आप चाहें तो इसकेल से नीचे में दो लाइन इस तरह के खेश सकते हैं ठीक कौण से एंसर का मतलब कौन से क्वेस्चन का कौन एंसर लिखा उसको देखने में सहले तो कि देखने में अच्छा फील भी होगा तो उसके लिखने के बाद आपको क्या करना एक लाइन यहां पर छोड़ देने से आपको आप देख पार हैं एक लाइन हमने छोड़ दिया अब यहां पर एंसर देखता हैं कि दो या दो से अधीक परमानों के मेल से बने प्रदार्थ को योग कहते हैं यह हमेशा निश्चित अनुपात में होते हैं जैसे आप लोग एक्जामपल देख पार हैं तो एक चीज़ आप अप लोग ध्यान देना है मैं यहां पर इतना इस तरह लिखने से आपको पूरे तीन के तीन मार मिल जाएगे और में चीज दो आपको ध्यान रखना की बात है आप यह चीज जैसी कुष्टन पूरा फिनिस अपर फिनिस हो गया है तो आप लोग को कम से कम तीन या फिर हो सकते तो चार लाइन आप लोग को बीच में छो पूर दिया है ठीक अगर आपके पास जादा को पी तो आप चार लाइन भी छोड़ सकते हैं उसके लिखने के बाद फिर अगला कुष्टन जिसी लिखने तो वहां उसी तरह से में उसमें भी अपना है क्वेस्टन दोगा बीचो बीच कोपी के लिखना है और लिखने के ब अगर आपके बेच में गलती हो जाती है कुछी भी वर्ट को तो आप लोग वहां पे दोबारा ने करें अगर दोबारा उसको दोबारा तो आपके और भी बॉल्ड हो जाता है और उसकी नजर वहीं पर पर जाती है एक्जामपल के तरुपे मैंने जब यहां पर लिखाओं और जब मुझे नीचे में लिखना दे मैंने एक बार ऊपर लिख दे आपको दिखाने के लिए अब इसको यहां पर गलती लिख दिया तो मैं इसको क्या गया सिर्फ एक बार सिंगल कट करके मैंने उसको काट दिया ज्यादा कट नहीं किया अगर मैंने इसको ज्यादा करता तो सब पूरे कोपी में नजर आपका वहीं परता तो आप इसलिए ज्यादा से ज्यादा कुसिस करें कि कहीं भी गलत होया था तो उसको सिर्फ एक ही टीक में हलके इसमें सिर्फ काड़ देना उसको ठीक है यह चीजे को आपको ध्यान रखना है और जितने भी आप लिखेंग फिर जैने हैं सिर्फ लिखना अपर एक फिर चाहले पुरा कंपिलिट हो जाए फिर चली यह तो रहा दो मार्स या फिर तीन के अगर आपके मान लिए दस मार्स फिर पांच मार्स इस तरह कुस्ष्टन फिछाए तो उसके लिए आपको क्या चाहिए कि कम से कम एक पेज तो पूरा फूल होना चाहिए यह एक पीज होगा यहँ पूल मैं पर पेज में चाहिए यह एक पेज फूल होगिया और अगला पेज में उलाटे तो वहाँ के में यह आधा तक खाली रहा तो यह ने करें करें के 10 सका फूरत यहीं से हमंद्रिशे सुर्ल Χा को ओसलो हो तो आप को करना क्या है है कि यह जो खाली इसको पूरा को चोड़ देना लिखना है यह अगर आधा से जदा या फिर अग्ला स्फिन शुरुबा तो यह चीज आप लोग घ्यान में रखे मैं आपको गारंडी देता हूं कि आपके अच्छे से पड़े हैं तो आपको फूल मार्स मिलना जरूरी है चाहिए आप कितने भी किसना भी कुछ अगर वो काटना चाहिए आपका नंबर काट ही नहीं सकता है उसको ऐसा ही देखने में पूरी तरह से अच्छा लगए तो वो कोई भी ऐसा टीचर नहीं होगा और को आपको मार्स को काट दे तो आपको यह यह चीज़ फॉलो करना अग्जाम में देए और देखने के लिए कितना आपको अच्छा मार्स मिलता है तो चलिए यहीं तो कि मसमात करते हैं इसके बात अगला वीडियो होगा किस तरह आपको तयारी करना है और किस तरह आपके राइटिंग को लिखेंगे कि एक्जाम में आपको खुछ होंदा कि सेटाइ लाइक किजिए और इस वीडियो जतना लाइक कि इतना अगला दूली कि लिए आँक़कर यांगी क्या चलिए यही मैं हिन जय भार्द और थैंक्स फूर वाचिंग